आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं jp power stock को और साथ में ही डिस्कस करेंगे एनबीसीसी स्टॉक को। jp power के स्टॉक में आप देखेंगे कि इस समय काफी कंसोलिडेट फॉर्म में ट्रेड होते हुए दिख रहा है और हमने लगातार आपसे कहा कि सेवन टू एट रुपीज का जो प्राइस है वो एक कंसोलिडेशन जोन है। तो जो short to medium term trader हैं वो इस जोन को इग्नोर करेंगे, वो इस स्टॉक को इग्नोर करेंगे, क्योंकि शॉर्ट टू मीडियम टर्म में आपका पैसा स्टक रहेगा और आप जो टाइम अपॉर्चुनिटी है उसको गवाएंगे। तो बिल्कुल भी jp power में शॉर्ट टर्म ट्रेडर बाइंग करने की गलती नहीं करेंगे जब तक कि स्टॉक एट रुपीज के ऊपर ब्रेकआउट नहीं देता है। यहां देखें कि पिछले वन वीक से स्टॉक अंडर परफॉर्म है, जहां ग्रीन सेक्टर में हमने देखा निफ्टी एनर्जी के सेक्टर में मोर देन फोर परसेंट की तेजी रही। वहीं देखेंगे तो JP power near around one percent के डाउन ट्रेंड में रहा है। यहां से ज्यादा गिरावट नहीं दिखेगी, लेकिन अगर सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसे टू सेवन रुपीज के प्राइस आते हैं तो वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकता है फॉर इन्वेस्टर। एनबीसीसी में देखें तो एक ब्रेकिंग न्यूज ट्रेंड हुई कि इस स्टॉक में मोर देन 300 करोड़ के ऑर्डर्स, टू ऑर्डर्स कलेक्टिव मिलाकर के वैल्यू रही और इस समय इसके बाद स्टॉक में थ्री परसेंट की तेजी दिखी। एनबीसीसी इस समय वर्स्ट स्टॉक है ट्रेडर के लिए, क्योंकि काफी लंबे समय से अंडर परफॉर्म है और ऐसे ही आईटीसी भी था कभी और विप्रो भी इस समय लोगों को लग रहा है, लेकिन मैं पर्सनली इस स्टॉक को एक बेहतर स्टॉक मानता हूं। डेट फ्री कंपनी है, यहां से अगर ट्रेडिंग को नहीं लेकर के इन्वेस्टमेंट के पर्पज से लेते हैं तो 60 टू 70 परसेंट और 52 तक के levels with in maximum one year में दिखेगा। लेकिन शॉर्ट टर्म ट्रेडर इस समय बिल्कुल इग्नोर करें, ऐसे स्टॉक्स में ट्रेडिंग करने से बचना चाहिए।